इस video में गाइस मैं आपको paysense पर्सनल लोन एप्लीकेशंस के बारे में कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे इससे आपको लोन लेना है। तो सबसे पहले तो आपको इसको डाउनलोड करना होगा, इसका लिंक video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन अगर वहां पर वर्क नहीं करेगा इस तो आप डायरेक्ट प्ले स्टोर पर paysense पर्सनल लोन ऐप लिखकर अगर सर्च करोगे तो paysense पर्सनल लोन ऐप आपके सामने कुछ इस तरह से शो हो जाएंगी। अगर इस एप्लीकेशन के बारे में कुछ डिटेल्स मैं आपको बताऊं तो अबाउट this app पर चलेंगे। पाँच हज़ार से लेके तो पाँच लाख तक की हम यहाँ पर paysense se loan ले सकते हैं गाइस, पर्सनल लोन, या इतनी लिमिट ही आपको प्रोवाइड कर सकती है ये एप्लीकेशंस। अगर इसमें और कुछ डिटेल्स को हम देखें तो बिना किसी कोलेट्रल को आपको यहाँ पर जो है लोन मिलेगा गाइस। अगर देखोगे तो विद फ्लेक्सी ईएमआई ऑप्शंस और zero collateral and affordable interest rate, कम से कम इंटरेस्ट रेट पे आपको लोन प्रोवाइड किया जाएगा। यहाँ पर एपीआर बता रखा है गाइस कि एपीआर कितना लगेगा, जैसे कि लोन अमाउंट तो पाँच हज़ार से पाँच लाख तक के बीच रहेगा। इसमें जो एपीआर रहेगा वो बिटवीन सोलह परसेंट से लेकर छत्तीस परसेंट के बीच में रहेगा और रिड्यूसिंग बैलेंस बेसिस, मतलब आपके बैलेंस के बेसिस पर रहेगा ये सारी डिटेल्स गाइस। उसके बाद में ये अभी पाँच सौ से प्लस सिटीज़ में अवेलेबल है इंडिया में। और भी इसके बारे में कुछ डिटेल्स को देखेंगे तो यहाँ पर इसके बारे में कुछ डिटेल्स बता रखी है, जैसे कि ईजी ईएमआई, जीरो कोलेट्रल और जीरो एंड पेपरलेस प्रोसेस इसमें रहेगी और डिस्क्लेरेशन इसमें बता रखा है। उसके बाद में यहाँ पर पे यू और मतलब इसके जो N B F C partner है वो यहाँ पर प्रोवाइड कर रखे हैं। आप देख सकते हो काफ़ी सारे N B F C partner के साथ ये लोन प्रोवाइड करती है हमें। उसके बाद में यहाँ पर हम लोन के टाइप को देख लेते हैं इसकी कितने टाइप के लोन ये हमें प्रोवाइड करती है गाइस। तो अगर आप यहाँ पर देखोगे तो लोन के टाइप यहाँ पर प्रोवाइड कर रखे हैं। इसमें गाइस आपको पर्सनल लोन मिलता है मैरिज के लिए और वेडिंग के लिए, दोनों सेम ही है। उसके बाद में new used vehicle loans, two wheeler और फोर व्हीलर दोनों के लिए आपको लोन मिलता है। उसके साथ में ड्यूरेबल लोन आपको मिलता है, travel loan, education and student loan भी आपको मिल सकता है, मेडिकल इमरजेंसी के लिए लोन आपको मिलता है, इंस्टेंट कैश लोन भी आपको प्रोवाइड करती है। एग्जाम्पल प्रोवाइड कर रखा है कि इसमें अगर इतना लोन अमाउंट आप लोगे तो इतना इंटरेस्ट रेट लग सकता है। ये एग्जाम्पल है गाइस, जब आप लोन अमाउंट लोगे तब आपको फिक्स इंटरेस्ट रेट और इसके बारे में पता चलेगा कितने प्रोसेसिंग फीस लगेगी इस सभी के बारे में। जैसे कि यहाँ पर एक लाख के लोन अमाउंट का एग्जाम्पल बता रखा है, टेन्योर चौबीस मंथ तक का, एपीआर चौबीस परसेंट, उसके बाद में जो मंथली इंटरेस्ट रहेगा इसमें वो तीन परसेंट रहेगा। प्रोसेसिंग फीस इसमें तीन हजार काट ली जाएंगी, छब्बीस हजार आठ सौ इक्यानवे रुपये का इसमें जो है इस इंटरेस्ट लगेगा। उसके बाद में जो इसकी ईएमआई बनेगी वो पाँच हजार तीन सौ इक्यानवे रुपये की बनेगी। जो टोटल आपको रीपेमेंट करनी है वो एक लाख बत्तीस हजार दो सौ संतानवे रुपये आपको करनी होगी। तो ये कुछ डिटेल्स गाइस, हम आपको एलिजिबिलिटी भी देख लेते हैं हम यहाँ से, या मैं एलिजिबिलिटी भी आपको बता देता हूँ। जैसे कि आप इंडियन रेसिडेंट होने चाहिए, आपकी जो एज है वो इक्कीस ईयर से लेके तो साठ ईयर के बीच में होनी चाहिए। और आपकी जो गाइस यहाँ पर you have must be basis in any of पाँच सौ प्लस सिटीज़, जो ये सिटीज़ में इनकी सर्विस अवेलेबल है आप उन सिटीज़ में होने चाहिए गाइस, तभी ये आपको लोन प्रोवाइड कर सकती है। अदर सिटीज़ में रहोगे तो आपको लोन अमाउंट नहीं प्रोवाइड करेगी। ये कुछ डिटेल्स है, और भी आप यहाँ पर इसमें आके स्टेप्स देख सकते हो क्या क्या डिटेल्स ये आपसे लेगा। सबसे पहले तो आपको एप्लीकेशंस को इंस्टॉल करना है, रजिस्टर करना है आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स फिलअप करके, और उसके बाद में आपको अपनी एलिजिबिलिटी को चेक करना है।
उसके बाद में आपको provide KYC documents like ID proof, मतलब पेन, आधार, वोटर आईडी, इनमें से कुछ भी दे सकते हो। उसके बाद में आपको sign your loan application and get speedy approvals. उसके बाद में once approved the loan personal cash loan amount will be credit to your account. मतलब दो तीन प्रोसेस होगी और इजीली जो लोन अमाउंट है वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। उसके बाद में कॉन्टैक्ट के लिए मेल एड्रेस प्रोवाइड कर रखी है, तो इसे आप आके इजीली देख सकते हो। अभी हम सिंपली एप्लीकेशंस को ओपन करेंगे। एप्लीकेशंस को जैसे ही ओपन करेंगे सबसे पहले हमें अपनी लैंग्वेज को चूज करने वाला ऑप्शन आएगा, तो मैं कंटिन्यू इन इंग्लिश पर क्लिक करूंगा। उसके बाद में आपको इंस्टेंट पर्सनल लोन प्रोवाइड करके दिखेगा, मतलब यहाँ पर आपको सिर्फ मैसेज दिखेगा या आपको एक कैप्चर देखने को मिलेगा। इसे आपको ऐसे स्लाइड करना है या डायरेक्ट गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर सकते हो। उसके बाद में hi there I am Scott your personal assistant, इसके बारे में आपको थोड़े टाइम लोडिंग लिया जाएगा और आपको कुछ इस तरह से मैसेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको करना क्या है कि यहाँ पर आपको अपने टेन डिजिट के मोबाइल नंबर फिलअप करने हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जो भी मोबाइल नंबर आप यहाँ पर प्रोवाइड करोगे उस पर एक ओटीपी जाएगा गाइस, तो उस ओटीपी को आपको एंटर करना है। उसके बाद में कुछ परमिशन से आपसे लेगा, जैसे कि एसएमएस की परमिशन, लोकेशन की परमिशन, उसके बाद में आपकी मेटा डेटा। तो आपको सारी परमिशंस को एग्री पर क्लिक करके सारी परमिशंस को एक्सेप्ट करना होगा। सारी परमिशंस को जैसे ही एक्सेप्ट कर लोगे गाइस, उसके बाद में आपके सामने क्रिएट अकाउंट करके ऑप्शन आ चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हो इजीली। अभी यहाँ पर आपको कौन कौन से डिटेल्स फिलअप करनी है वो मैं आपको बताता हूँ। फर्स्ट में आपको अपना फर्स्ट नेम फिलअप करना है, जो आपके पैन कार्ड पर है वही आपको फिलअप करना है। उसके बाद में आपको अपना लास्ट नेम फिलअप करना है, आपको यहाँ पर आपकी डेट ऑफ बर्थ फिलअप करनी है। और भी मैं आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके दिखा सकता हूँ गाइस, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद में आपको अपना जेंडर सिलेक्ट करना है, मेल हो तो मेल, फीमेल हो तो फीमेल। उसके बाद में आपको अपनी एक ईमेल एड्रेस प्रोवाइड करनी है। उसके बाद में आपको अपना जो एम्प्लॉयमेंट टाइप है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है, सैलरीड है या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड है। इसमें आपको बता दूं कि अगर आप सैलरीड पर्सन हो तो इसमें जो लोन मिलने के चांसेस है गाइस वो बढ़ जाते हैं, आपको यहाँ पर लोन अमाउंट ईजिली देखने को मिल जाता है। सेल्फ एम्प्लॉयड को काफ़ी कम देखने को मिलता है, लेकिन अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड भी है और आपकी इनकम जो है गाइस काफ़ी बढ़िया है, आपके पास एक इनकम का अच्छा सोर्स है, तो आपको ईजिली देखने को मिल जाएगा। तो जो भी आप हो अपना एम्प्लॉयमेंट टाइप आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद में आपकी मंथली टेक होम सैलरी कितनी है वो आपको प्रोवाइड करनी है यहाँ पर आपको। उसके बाद में आपको अपने पैन कार्ड के नंबर फिलअप करने हैं। अगर देखोगे तो उसके बाद में सातवीं डिटेल्स में आपको अपनी कम्युनिकेशंस एड्रेस और पिन कोड यहाँ पर फिलअप करना है। ये सारी डिटेल्स आपको फिलअप करने के बाद में सेव एंड कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। तो गाइस ये सारी डिटेल्स मैं यहाँ से फिलअप करूंगा। आप सारी डिटेल्स जैसे ही डाल के नेक्स्ट पर क्लिक करोगे या कंटिन्यू पर क्लिक करोगे गाइस तो सारी डिटेल्स आपके सामने यहाँ पर शो हो जाएंगी। दोबारा से यहाँ पर आपको इन टर्म्स को एक्सेप्ट करना है, तीनों टर्म्स एंड कंडीशंस को आपको एक्सेप्ट करना है। उसके बाद में अगर आप यहाँ पर और थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको एक और ऑप्शन मिलता है सबमिट का, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। पूरी परमिशंस को एग्री करके आप जैसे ही सबमिट पर क्लिक करोगे तो आपकी डिटेल्स को गाइस यहाँ पर वेरीफाई किया जाएगा, आपकी एलिजिबिलिटी को चेक किया जाएगा।
और आपके लिए कितने क्रेडिट लिमिट ये आपको प्रोवाइड कर सकता है उसके बारे में कुछ डिटेल्स देखी जाएगी। उसके बाद में अगर आप एलिजिबल रहते हो तो आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा कि आप इतने लोन अमाउंट के लिए एलिजिबल हो। लेकिन अगर आप फिलहाल पर देखोगे तो यहाँ पर सॉरी मेरे को बोल दिया है कि your applications were not approved since you did not meet our minimum policy requirements. मतलब यहाँ पर इनके जो कुछ क्राइटेरिया है गाइस उसको यहाँ पर मैं पूरा नहीं करता हूँ या मेरी एप्लीकेशंस में कुछ इश्यूज होंगे तो इसके लिए मेरे को यहाँ पर जो है गाइस लोन अमाउंट प्रोवाइड नहीं किया गया। इसमें गाइस एज लिमिट का भी होता है, आपकी एज जो है गाइस कम से कम इक्कीस ईयर होनी चाहिए और मैक्सिमम यहाँ पर साठ ईयर होनी चाहिए। तो अगर उसके बीच में आपकी एक एज है गाइस तो आप यहाँ से इजीली लोन ले सकते हो। ये जो डिटेल्स गाइस मैंने आपको बताई है बस इतनी डिटेल्स आपसे लेगा। उसके बाद में एक क्रेडिट लिमिट आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी या एक लोन अमाउंट आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। उसके बाद में आपको कुछ और डिटेल्स इसमें ऐड करनी हो सकती है, जैसे कि आपको अपने केवाईसी डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करना होगा और जो लोन अमाउंट है वो इजीली आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। उसमें आपको पूरी डिटेल्स बताई जाएगी गाइस कि कितना इंटरेस्ट रेट लगेगा, प्रोसेसिंग फीस वगैरह, ये पूरी डिटेल्स। तो गाइस हम कंप्लीट प्रोसेस यहाँ से इस एप्लीकेशन में देख चुके हैं, बस मेरे को लोन अमाउंट नहीं मिला है, लेकिन जो प्रोसेस है वो मैं आपको पूरी बता चुका हूँ गाइस।
तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है गाइस तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस जरूर कर लीजिए ताकि ऐसी अमेजिंग वीडियो आपको मिलती रहे।